वेल्कम गाईज जेकलों जोब चलेंगंब आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में डिस्टि करने वाले कंबर सारी कुषन से हैं पर डिस्क्स करने वाले हैं calm रसान मेंन ख्माश्टि का कर लेते हैं इसके बाद for जिसके कुछन हम कर लेंगे, ठीक है, पहला कुछन है, कि डूटेरियम में कितने प्रोटोन होते हैं, आपके सामने उप्षन है कि 1, 0, 3, 2, चार उप्षन आपको दे रखे, आपको वन उप्षन सिलेट कर लेना है, और आपको ये मान के चलना है, कि आप अपना एक्जाम दे रहे हो, आपने इमयान दार से वन उप्षन सिलेट कर लिया होगा, कि डूटेरियम में कितने प्रोटोन होते हैं, ये मान के चलो, कि आप से एक्जाम में पूछ लाए, अब आप क्या करूँगे, इसका राइट ओप्षन हो जाएगा, आपका, वन, कितने प्रोटोन होते हैं, वन, नेक्स्ट, इतिलिन में कार्बन के साथ कितने बंदन जुड़े हुए होते, प्रोटोन होते हैं, वन, कितने बंदन जुड़े हुए होते हैं, बहुत अच्छा क्यूशन हैं लगा देगा टिक आपने, इसका राइट ओप्षन हो जाएगा, फॉर यानिकी ओप्षन टू, कितने बंद जुड़े होते हैं, फॉर बंद जुड़े होते हैं, अगला, आखों की बीमारी किस وिटामिन की कमिकल करण होती है, आय डिजीज इस कोज बाइद डेपिसेंसे उप विटामिन, विटामिन सी, डी, बी, ए, हमने आपको विटामिन पूरा पढ़ा दिया है, नोने रोग हमने आपको पढ़ा दिये इसे कोई भी स्टेफ नहीं किया है तो बता दो आंसर कि आधो की बिमारी किसी विटामिन की कमिदी कान होती है फिर इसी प्रकार विटामिन इनके कमिदी क्या होता है सब आपको याद रखना है और जितने भी कॉम्प्लेक्स है ना विटामिन बीके बीवन बीटू है ना उनके भी आधर रखने हैं अगला चुनने के पानी का राशा निक नाम है मिल्क ओप लाइम इन केमिकली चुनने का पानी का राशा निक नाम CAHCO3, CAOH2, CSO4, 2H2O, CACO3 इसका राइट आप सुनों जाएगा आपका CAOH2 नेक्स्ट पेनिसलीन एक है हार्मोन, विटामिन, एंटिबायोटिक या पर जबर ना सक पेनिसलीन एक है इसका राइट आप सुनों जाएगा आपका एंटिबायोटिक या ठीक है किसने कोज कीती ये भी आधर रगना है आपको कभी कीती ये भी आधर रगना है फ्रात्मिक एलकॉल कौन सा है विच इज प्राइमरी एलकॉल प्रोपेन टॉल आइसो प्रोपाइल एलकॉल ब्यूतेन वनोल पताएं ना आपको फरात में कौन साए दित्ते कौन साए तरते कौन साए हेलकॉल आपने पढ़ा हुआ है रसन विग्यान एंसे इटी क्लास 12 प्राइमरी एल्कॉल टाइट ऑप्शन इच ब्यूट एन वन ओल ठीए ब्यूटेन वन ओल अगला तोड़ा से एड़ेस्स कर लेते इसको वात्ता वर्ण में पर्चूर मात्रा में पाये जाने वाली अक्रिय गेस से आपको बतानी है चारोप्शन आपके सामने आजी रहे इसका आपका ओर्गन आपने पढ़ा हुआ है प्रमानों क्रमां कितना होता है पता है अब कोई बोलिंग सत्रा कोई बोलिंग अटरा बैट आपको पता है तो आप बता देंगे गेस इस्तरां आर इस्तिर होता है यानि कि दे गेस कॉंस्टेट आर इस कॉंस्टेट के वल वास्ट वी गेस के लिए के वल आदर्स गेस के लिए आदर्स और वास्ट वी गेस दोनों के लिए न तो आदर्स गेस के लिए हो नहीं वास्ट वी गेस के लिए कि इसका राइट ऑप्शने केवल आदर्स के लिए ओनली आडल गैस अगला क्यूशन है कि सी एस्टो में कार्बन की ऑक्सिकन सेंग्या है दा ऑक्सिडेशन नंबर और कार्बन इन सब्सक्राइब को पूचे जाएगा एक कूशन तो आएगा है ऑक्सिडेशन नंबर कि पढ़ाओगा ना आपने टोल में बताओ तो फिर प्लस टू जीरो माइनस टू प्लस पॉर सो इसका राइट उप्सन है आपका जीरो अगला वहलर ने यूरिया उसमा द्वारा किसे संसलिट किया वहलर सिंतेसाइज यूरिया वाई हीटिंग अमोनियम साइनेट अमोने यूरेट अमोनियम ऑक्सिलेट फेरिक साइनेट बहुत अच्छा है इसका राइट उप्समा जीरो आपका अमोनियम साइनेट अमोनियम साइनेट निवन में से किसका सबसे अधिक कैलोरी मान है विच आप दे फ्लॉविंग है जे हाइस्ट कैलोरी वेल्यू वसा विटामिन प्रोटिन कार्भाहिट्रेट राइट उप्समीच फेट वसा अगला निमन में से कौन सा एक अनुसिंग के गुंद्रम है विच आप दे फ्लॉविंग इजे कौलिगेटिव प्रोपाटी काउत नांग हिमांग गल नांग हिमांग में अवनवन बहुत अच्छे चिक उसने गाईज इलेवन टॉल से आए अनुसिंग के गुंद्रम है इसका राइट उप्समीच आपका ही मांग में अवनवन टीक है डिप्रेशन इंस फ्रिजिंग पॉइंट अगला टेफलोन में निमन में से कौन सा तताव मौझूद होता है विच अब दफलोविंग इलेमेंट इन पर्जेंट इन टेफलोन एफटू आईटू ब्यार्टू चेल्टू आपका जो चेप्टर है बहुँ लख पड़ाओगा आपने पॉलीमर वाला चेप्टर इन जैवन वाला चेप्टर इन पर्जेंट है क्योशन बनते हैं बनते हैं वहां से टेफलोन में निमन में से कौन सा तताव मौझूद होता है इसका राइट आप्सन है एफटू ऐसे क कुशन बनते हैं अगला कि निमन में से कौन सी दाओ तो कौपर सलपेट विलेन में कौपर को विस्ताफित करेगी वीच व्यच फ्लॉविंग मेटल विल्ड डिस्पेल आपकर फॉर्म कौपर सलपेट बहुत अच्छा क्यूशन अब आपको पता होना चाहिए कि कौन सी दा आपकी यही नोलेजच चेक करना चाहता है कि आपको से क्रेट असरी ने पता है कि नहीं है यह एक उसन में पता कर लेता है कि आपको पता ही नहीं है यह होता ही अब्जेक्टिव टाप की कुज़न में कौपर को विस्ताफित करेगी जो अधिक क्रियासी अधिक होगी वही क आपका परस क्योंकि यह इधीड अब ग्रा सेले में देख लेना अभी व्य वक्त है सेक्रेटा श्रेनी को उसमें आपको देरका है कि दालत को अधिक राशील तें कम अभी अबर सेल्ग करम में जमाय हुआ इस्परकार दालत को मेंगेनिसियम या न अलुमिनियम जेंक मैं पर इसे देरकाव कोपर इस तरह करम देरकाव को उसको आतकर लेना हर जगे काम आएगी है आपके सेक्रेट असरे नहीं अगला इसका राइट अप्शन हो जाएगा आपका अगला निमन में से कौन से विलियन इमन का उस्ताम प्याच होगा LOH3, K2CO3, NaOH, Na4OH निमन में से कौन से विलियन मनमोल का उस्ताम प्याच होगा तो राइट अप्शन हीजिए NaOH एक अभी क्रिया में X प्लस 2Y उत्पाद अभी क्रिया की आनुता है 1, 0, 3, 2 राइट अप्शन हीज 3 अगला बेकिंग सोड़ा है फोर्मला सारे याद रखने हैं आपको देखो चायव आपका बेकिंग सोड़ा हो चायव आपका खाने का सोड़ा हो चायव आपका धोने का सोड़ा हो हर एक का साधान नाम, chemical name और formula तो याद रखना यही chemistry के बाचान है तो आपने baking soda को बता दिया होगा, खाने का soda जो आप use करते हो sodium hydrogen carbonate, NaOH CO3 इसमें अगर थोड़ा सा अमल मिला देते हैं तो क्या होता है, यह CO2 gas देता है अगला और उसको antacid के रूमें भी काम में करते हैं, अगर आपको acidity हो गई तो baking soda का सकते हो आप, क्योंकि इसमें सार यह गुन होता है जो के acidity को कम करता है, नायलोन बनाने में उप्यो की जैने वाली कच्चिपदार थे एरो मेटरेल यूज इन मेकिंग नायलोन अगर नायलोन आपको बनाना है तो कच्चा माल क्या आएगा, इताइलीन, मेथिल, मेथाइक रप्टाउन, बुटडाइन या फिर एड़पिक अमल नायलोन बनाने में इसका राइट अप्शन है, एड़पिक अमल अगरा क्यूशन, ग्रेपाइट है, सुचालक, उस्मा का कुचालक, विदूत का कुचालक, उस्मा का सुचालक, बहुत अच्चा क्यूशन है इसका राइट अप्शन होजेगा आपका, उस्मा का सुचालक उस्मा का सूचालक सारुदिंग मीटी सरकरा है दा स्विश्टाइज सुगर इज लैक्टोज, फ्रेक्टोज, ग्लुकोज, शुक्रोज सारुदिंग मीटी सरकरा है तो इसका राइट में फ्रेक्टोज, फ्रेक्टोज, अगला, ऐलियjem का राशा निक परती, बताने आपको, पढ़न कहा है आपने, तो बता तो, है तो इसका रायट आप्षन है है एच्टू एच्टू स्टू और सेवन याद रखनें स्को थो एच्टू एच्टू और बोलते इसको अग्ला ब्रोमीन और क्योग के साथ इस्टामाइड की अभ़ी किर्यात से होता है मैथल एमिन एथिल इलकॉहॉल एथिल एमिन यह फिर व्रॉमिन और कोई के साथ एसे ट्राइट के विक्राइचे होता है तो राइट ऑप्षन इच मेथिल एमीन मेथिल और एमीन ठीक है मेथिल एमीन किस ततों का आयनन एंटल्पी सबसे कम होता है विच्छ इलेमेंट है पिछली बार भी पूचा जाए सको है क्लोरीन प्लोरीन हाइड्रोजन सब कुछ यहां देख रहा है आपको आइनन एंटल्पी सबसे कम होती है वह होती है अगला कुशन अभी तो बहुत है विग्यांद के करने ना क्योंकि आपको काप्र सारी कुशन चाहिए नाइट्रोजन परमाणों में तीन अहीं में त्रोड़ों की बरेता द्वारा समझाए जा सकता है अनिच्छ सिद्दांद हुंड का नियम पावली का सिद्दांद ओब ग्रोगली भी पड़ी होगी तो कोई दीक्तों बात ही नहीं है अब कर लेते हम बहुत तीविग्यांद पिजिक्स के अगला है आपका बहुत तीविग्यां इक का यानि की आपका जो कौन से टेंपरेचर पे आपका जो डिग्री संटिग्रेड है और पार आट है समान होगा इसका राइट ऑफचे आपका पहले आप बताओ बिल्फुल माईनस 40 डिग्री शेल सेल्स इसका ध्यां रगना तोड़ा सा किस तापर सेंटिग्रेड और फारे नाइट इसके लेक्समान होंगे माइनस 40 डिग्री सेंटसेज ऐसे कुछ नाते हैं आपके अगला भारत में रेडियो ट्रांसमिसन के लिए किस परकार के मोडिलेशन कार रहे था है तो चीव है the frequency मोडिलन जिनको आफ्पOne मोडेशन शूसरा की पौल्पोरम होते हैं फ्रक्वेंसी Moodleum के ते का एक ताएम यानि कि अज्ट्ट मोडिलेशन एक को ताए पी येम हैं पल्स मोडिलेशन मिहां ना》 तो बताओ बारत में रेडियो ट्रांस्मिशन के लिए किस परकार के मोडिलिशन कारे रहते हैं तो रायट आप्शन इज एम्प्लिटूट मोडिलिशन एम एम आएगा पीम नहीं आएगा टिक गल जेगा भी लग जाता है ठीक है ये वाला एग झाने कोई दिक्त नहीं टिक कही भी बार लगा सकते हैं आप अगर याद आ जाये चो यदि स्रल लोलग में दाउंतु के गोली किस्तान पर लकड़ी का गोला लगा दिया जाए तो इसका अवर्थकाल क्या एफेक्ट पढ़ेगा अवर्थकाल पे वह आपका वही रहेगा कुछ प्रवाव नहीं पढ़ेगा ठीक है वही रहेगा अगला यदि फ्रवत्वी की तिर्जा को 2% कम कर दिया जाए तो तरह द्रह उमान वही रखा जाए यान कि इस तिर्खा जाए तो फ्रवत्वी की स्ता पर पिंट का बहार होगा वही रहेगा इनमें से कोई नहीं बढ़ जाएगा गड़ जाएगा बहुत अच्छा कि उसने बन सकता ह एक्जाम में अभी सोच लिया होगा आपने नहीं सोचा है तो सोच हो क्योंकि हमने आपसे बोला था कि एक्जाम आप दे रहे हो हूं मानो अभी दे रहे हो अभी कद भी तो इसका राइट अप्शने बढ़ जाएगा नेक्स्ट यदि एक पिंड की गति जुड़ जाका मान उसके प्रारिमिंग मान का चार गुना कर दिया जाए तो निया सवेग होगा यदि एक पिंड़ी गती जूर चागा मान उसके प्रारिविंग मान का चार गुना कर दिया जाए तो निया सब एग इस तिर रहेगा इसके प्रारिविंग मान का चार गुना हो जाएगा इसके प्रारिविंग मान का दो गुना हो जाएगा इसके प्रारिविंग मान का तीन ग गुना हो जाएगा परालिमान का दो गुना नेक्स्ट एक तनी रबर में एक इस्टेंज रबर में गत्य जुर्जा होती है इस्तिति जुर्जा होती है एक्जाम्पल पता होंगे तो आप बता देंगे होंगे गत्य जुर्जा के एक्जाम्पल इस्तिति जुर्जा के एक्ज इस ते उर्जा अधिक होती है ठीक है नेक्स्ट हाइजन की वेव थेओरी किसकी वैक्या नहीं कर सकती है दुर्वी करन वेव बरतन फॉटो एलेक्ट्रिकल इफेक्ट वैतिकरन हाइजन की वेव थेओरी किसकी वैक्या नहीं कर सकती है राइट आप सनीच पॉटो एलेक्ट् इसके वैकर नहीं कर सकती है किर्चौप के पर्तम और दित्ते नियम के स्रक्षन पर आता रही थे पढ़र काई नापने किर्चौप का नियम उर्जा और आवेक, द्रेमान और आवेस, आवेस और उर्जा इनमें से कोई ने बहुत अच्छा क्यूसन है किर्चौप के नियम से भी क्यूसन बनता है गाई नियम, सिद्धान तो आपको सारे याद रखने है पेजिक्स, कैमेस्टिक है हम काफी बार बॉल चुके हैं कि नॉटबुक में लिख लो काफी सारे आपके जितने भी नियम है जितने भी सिद्धान थे जितने भी फोर्म ले पिज़ेस केमेस्टिक हो जितने भी इसके बैसिक वीमाएं हैं इनको आप लिख सकते हो गाई यह आप कर सकते हो कैसा नहीं कि भारी चीज़े यह आप कर सकते हो कोई भी कर सकता है आप जुरूर कर सकते हो गाई एक्जाम के टाइम पे आपका है फाइदा है क्योंकि कमपडिशन तो बहुत हाई है ना इसलिए तो राइट आप सब्सक्राइब आवेस और उड़ जा आवेस उरुजा यह होता है किर्चोप के परतम और दित्यनेम के स्रक्षन पर आदारित है आवेस और उड़ जा ठीक है यह है आदारित अगला एरजस्ट यदि एक बल एप इसकल एट प्लास बीटी स्कार के बराबर दिया जाए जहां टी समय है और एबी वीमाई है एबी की वीमाई होगी वीमाई आपको बतानी है सब को आते होगी बनाने वैसे वीमाई है तो को दिक्कत वाली बात है नहीं इंट्रिजेंट इस्टुडेंट हो आप इसका क्रेक्ट आप्शन हो जाएगा ML T-3 और ML T-4 अगला इन में से कोन कतन सत्य है वीच पद, फ्ल्वविंग, ट्यू सब फी टक रों में 11 शुटा नहीं होता लेकिन क्याको लेकिन इलास्टीचट कर में गँए क्प ररदी कर आपडा ये सब्यों में सवहे अपम फारेक यह जब इलास्टीक कर में अगिकन ऐन दो पांच कुशन बनी जाते हैं 11 से भी इसका राइट ओप्शन है सभी टक्रों में सव्वेक्स रख्षित रहता है लेकिन गत्य जूर्जा नहीं आगला पिंड की विकर्णी उर्जा के समवन पाती होती है पिंड की विकर्णी उर्जा के समवन पाती होती है तो इसका राइट ओप्शन इस टी पोर अगला एक पिंड जिसका दुरुमान 0.1 किलोग्राम है 0.1 से गिन में 10 मेंटर पर सेंगिट के वेक्स से गतिमान होती है पिंड पर लगने वाला बल है 100 न्यूटन 10 न्यूटन या फिर 0.01 न्यूटन या फिर 0.01 न्यूटन इसका राइट ओप्शन ने 10 न्यूटन अगला एक गिन्द उचा एच से फेकी जाती है और दूसरी 2 एच से दोनों गिन्दों की भूमी तक गिनी में लगा समय कनुपाद बताओ ये भी 11 का एक उसन है और ओप्शन है कि 1 रेश्यो अंडरो 2 रेश्यो वन या फिर 1 रेश्यो टू टू रेश्यो वन राइट उप्शन वन रेश्यो नरो टू एक सीधे लंबेदारा वहाँ चाला के कारण चुमके प्रण के रेखा है ये 100% चुमके प्रण से तो क्युसन आता है आता है तार के लंबत होती है सकेंद्रित वरत तार के समांदर होती है इन में से कोई नहीं बहुत अच्छा कुछन है इसका राइट ओप्सन हो जाएगा सकेंद्रित वरत अगला नुमेरिकल है गैज नुमेरिकल आएंगे आपके फ्री इस पेस में विदूद चुमकिये तरंग का वेग ठी मिल्टिप्लाइ टेन दिपाउट एट मिटर पर सेगेंट है एक रीडियो तरंग की जिसकी तरंग दे रहे 150 मिटर है तो आवरती होगी गैज अगर आपका नुमेरिकल में आप कमजोर हो तो पहले अलग लगाना होता है और आपको मिले में मान भी कूट करना होता है यहे न तो अगर आप और आपनों आप гр कोर तो किया होगा आपने रभ में तो इसका राय टॉप्शन हो जाएगा आपका टू मेगा डच अगला आर तिर्जाववा एक समान रूप से आवेस क्यों से आवसित खौक लेग वाले का वीदू से तरवार वीबब होगा बहुत अच्छा क्यूशन है यहां से क्यूशन बनता है टॉल से ज़्यादा बनते हैं आपके क्यूशन को देख लो ओप्शन देख लो टाइम कम लगता है वीडियो को पोच्छ कर लिया गुश्च क्योंकि टाइम थो हम पांस सेगंड का देंगे फिर क्या वीडियो लंबा जाता है ना लगभाग समने कर लिया हो किसका आंसर आगया होगा कि आर तिर जावा एक समान रूप से आवसित क्यों से आवसित कोक लेक़ वाले का वीदि 0.01 हैंडिके 0.01 हैंडिके प्रारेंग में 50 हच्टाज एसी की रेक्टेंस होगी 1.04 0.59 3.14 6.28 इसका रायत ओप्सनीच 3.14 अगला एक प्रिजम का अप वर्टन कौन ए है और प्रिजम का पॉर्टन और अपॉर्टन और तो है तब नियुतम विचलन होगा सब्सक्राइब होगा नियुतम विचलन 180 डिग्री माइनस टुए ऐसे कुछन यह देखो अगला कुछन फिर चुमक से आगया और चुमक से हंड्रेट परसंट कुछन आएगा आपका लोह जो पेरा मेंगनेटिक के डाया मेंगनेटिक के यहां से कुछन बनता है बनता है पैरो तो मेंगनेटिक मेंगनेटिक या फेर मेंगनेटिक है तो लो चुमक्तिच मेंघệc के तो फिर मेंगनेटिक चुमक के तेन तो ओधर होंगे और एक लोग चुमक्ततव का होगा तो आपको वह अप्सें स्लेट करना होगा यहां तो कर लियागो ना आपने कि चुमक्यागूर्ण सुने नहीं होता है तो किसका नहीं होता है अनुछ चुमक्ततव यानि के पैरामेगनेटिस का अगला किसी नाबिक की आउसत बंदन औरजा परती न्यू कलोन का क्रम होता है So जो होता है आठ मेंगा इलक्टो वर्ट अगला यह देरका है कि P Vector Q Vector के बीच का कौन होगा P P Plus Q Vector P Vector मैनिस Q Vector के बीच का कोन होगा सिरफ 1-819, 1-800 degree और 1-80 बीच, इन वेज़े कोई नहीं, बहुत दिचक बिचन है Vector आपने पर्डर के 11 में तो बता दू न इसका राइट ऑप्षन है जीरो डिग्री और वनेटी डिग्री के बीच अगला निमन में से कौन सा गेट किसी डिजिटल सर्किट के लिए विल्डिंग ब्लॉक के रूमें कारे करता है नौट गेट से तो 101 परसेंट कुछन आएगा 101 परसेंट हम लिख देते इसको गेटों स याद रखने हैं कितना इंपुट मिलेगा इनको फोर्म लेबी है और कौन कौन सा गेट मिलेगे क्या बनाते हैं था आप रहता है अपको किना नियुक्त परसेंगर क्या बनाता है वो भी आधर रगना है आपको पूचा जाता है कुछ इसका क्रेक्ट ऑप्शन होजेगा नांट गेट अगला भावरदारा उत्पन होती है एडी करेंट आर प्रोडूज इलेक्टो मेंगनेटिक प्रस्ट से यह सबी इंडेक्शन परने से या फिर इस्पिडोमेटर से तो रायट ऑप्शन है यह सबी अगला दवनिमेट डॉपलर इपेक्ट का कार्ण है प्रक्सक की गति हस्त्रॉत की गति हस्त्रॉत और प्रक्सक की सापेक्ष गति इनमें सो कोई नहीं और हां मॉर्णिंग में जो वीडियो डाला था हो किसको नहीं मिला जूलो जी का और बॉटने का अच्छा वीडियो था 30-30 मिंट का लिंक दे दिया नीचे अगर आपको नहीं मिला होगा तो दूसरे चैनल पर अपलोड कर दिया तो इसलिए नहीं मिला ओगा आपको लिंक देदे हैं इस वीडियो को खतम होते देख लेना दवन में डॉपलर एप्ट का का तो राया टॉपशन हो जाएगा आपका हस्त्रोत और प्रक्सेग की सापेक्स गती हास्त्रो तो प्रक्सेग की साप एक्सगती एक प्रेणाम है ब्रनोलिका समिक्रण के स्रक्षन का एक सब एक कोने सब एक बरनोली का समी करंड है के स्रक्षन का एक प्रेणाम है इसका रायट आपस ने उड़जा के स्रक्षन का नेम का प्रेणाम है और जो डिस्क्रिस में लिंक दे रहा है बॉटनी जूलोजी का उसको वीडियो को देख लो अबी कभी